कानपुर देहात के मड़ौली गाँव में जो घटनाक्रम हुआ उसके बाद उत्तर प्रदेश में सियासत काफी ज्यादा गर्म है। इस बीच चर्चा पूर्व सांसद और विधायक रहे Anil Shukla Warsi की हो रही है, उनके एक बयान की हो रही है। इस बीच उन्होंने एक और बयान दिया है, अपनी छवि को खराब करने के लिए कुछ लोगों पर आरोप लगाए हैं। Anil Shukla Warsi जी हमारे साथ हैं, उनसे बात कर लेते हैं। आपने कहा कि कुछ लोग जो आपकी पार्टी में ही हैं वो आपकी छवि को खराब कर रहे हैं।
हाँ, कुछ लोग जो है जब कभी भी इस तरह के चुनाव आते हैं लोकसभा के, तो उनको ये डर रहता है कहीं कि लोकसभा का टिकट न मांगने लगे, तो वो लोग जो है चूँकि पार्टी में तो हैं लेकिन उनकी जो भी गतिविधियां हैं वो सरकार के विरोध में रहती हैं, पार्टी के विरोध में रहती हैं। लेकिन ये काम तो पार्टी को देखने का है, हमारा तो है नहीं, इसलिए मैं उन चीज़ों पे नहीं बोलता हूँ। लेकिन जब वो सुनियोजित तरीके से मेरे ऊपर हमला करने लगते हैं तो फिर मुझे उसके खिलाफ बोलना पड़ता है।
आपने कहा कि सोशल मीडिया पे कुछ प्रचार, आप दुष्प्रचार किया जा रहा है, किस तरह से प्रचार दुष्प्रचार किया जा रहा है?
अब दुष्प्रचार ये किया जा रहा है। आप ए, एक ही एक चीज़ बताइए कि हम लोग जो है तीन सौ पैंसठ चौबीस घंटे काम करने वाले लोग हैं और राजनीति का एक भी पैसा हम लोग किसी से लेते नहीं किसी काम के बदले में। साफ सुथरी राजनीति करते हैं और लोगों के प्रति जो है हम लोगों का डेडिकेशन रहता है। तो अब जहाँ कहीं भी कोई कांड होता है हम लोग वहाँ पर पहुँच जाते हैं बिना ये सोचे कि किस जात का है किस धर्म का है, क्योंकि मुझे सभी जात के लोग वोट करते हैं। हमको एक लाख वोट हर चुनाव में लगभग एक लाख वोट मिलता है। तो हम हमारा कोई काम ये नहीं कि मैं कोई लोगों में भेदभाव करूं कि जात की राजनीति करूं, वो नहीं करता हूं। लेकिन जिस तरीके से ये चीज़ें ट्रेन की जा रही हैं और ये नीचे तक जा रही, मतलब कितना तगड़ा उनका जो है वो है इंतज़ाम है कि नीचे तक ये सब बातें पहुंच जाती। 2019 में भी एक वीडियो वायरल हुआ था जिससे मेरा कोई लेना देना नहीं था, लेकिन वो देखिए वो उसमें भी जिस दिन वोटिंग थी उस दिन तक वायरल नहीं किया, जैसे वोटिंग ख़त्म हुई उसी के दूसरे दिन से वो इतना ज़्यादा वायरल हुआ कि रिक्शे वालों तक वो वीडियो पहुंच गया। तो इतना इनके पास जो क्या बोलते हैं कि समाज विरोधी इनके पास लोग हैं। और मैं समझता हूँ पूरे कानपुर देहात के जितने भी खुराफाती हैं वो सारे उनके आशीर्वाद पात्र हैं।
कौन लोग हैं ये अनिल जी?
सारे किसी भी पार्टी के हों, जितनी एंटी सोसाइटी हैं, एंटी सोशल हैं, जो इतने गलत काम करने वाले हैं, वो चाहे मिट्टी खोदने वाले हों, चाहे वहाँ पर कोई और जराइम काम करने वाले हों, चाहे जिस तरह का काम करने वाले हों, वो उनका सबको संरक्षण मिलता है। तो इस तरह के लोग कामयाब हैं, समय है ऐसा।
किसका संरक्षण मिल रहा है? मतलब मैं ये पूछना चाह रहा हूँ आपसे।
अब मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, लेकिन मेरी बात से जो समझदार लोग हैं वो सब समझ जाएंगे, क्योंकि राजनीति में किसी का नाम नहीं लेना चाहिए।
अपनी पार्टी के ही सांसद पर आपने आरोप लगाए हैं।
अब हमने तो कहा है हमारे पार्टी के ही हैं, हम तो कह रहे हैं, लेकिन अब सांसद तो बहुत सारे हैं, तो अब ये आप लोग अंदाज लगाइए कि कौन खुराफाती है।
जब आप अपने इतने आरोप लगा रहे हैं तो आप खुल करके क्यों नहीं बोल देते हैं कि कौन व्यक्ति है जो पार्टी की छवि को धूमिल कर रहा है या आपकी छवि को धूमिल कर रहा है? आप सामने खुद क्यों नहीं बोल देते हैं?
अब खुल के बोलने में तो आप जानते हो, आज जो है अगर मड़ौली की हमने अगर सच्चाई बोली है तो सारे लोग पीछे पड़ गए। अब आप देखो कि मैं जो मड़ौली की सच्चाई है तो इसमें अगर हमने सच बोल दिया है तो वहाँ पे अगर मान ठीक है उनकी मृत्यु हुई है, दुखद है, और उसमें सबकी सिंपैथी है, सरकार की भी है, बाकी लोगों की भी है। सरकार तो वहाँ जा कर के उनको पैसे भी दे रही है, उनको ज़मीन भी दे रही है, उनके साथ खड़ी है, लेकिन दूसरे लोग जा कर के केवल उसको उसके विपरीत में बजाय कि सिंपैथी देना, वहाँ जा कर के उनको राजनीति करना है कि ये सरकार ने ये नहीं किया, सरकार ने वो नहीं किया, सरकार खराब है, कानून व्यवस्था खराब है, फलाना है, ढिमका है, दुनिया भर की बातें।
अच्छा, मड़ौली का सच क्या है?
मड़ौली का सच यही है कि वो जो है एक जो है घटना है, वो दुर्घटना भी नहीं है। हम केवल वो एक एक्सीडेंट है, और एक्सीडेंट जो है जो होता है वो अचानक होता है, वो कोई प्लान्ड नहीं होता है, इसमें किसी का कोई वो नहीं होता है।
जी। कोई साजिश लगती है आपको? साजिश थी या नहीं थी?
नहीं, कोई साजिश जैसी बात नहीं थी। एक महिला ने अपनी उस जो झोपड़ी नाजायज तरीके से वहाँ बना रखी थी, उसको बचाने के प्रयास में उसने इस तरह का कृत्य किया कि आई भाग करके वहाँ थी भी नहीं, गांव में उसका पक्का मकान बना हुआ है, ये लोग उनके अपनी ज़मीनें भी हैं, उनके व्यापार है, सारा सब कुछ है। और अब चूंकि झोपड़ी का नाम आ गया तो झोपड़ी का मतलब हो गया गरीब, क्योंकि गरीबी झोपड़ी में रहता है। तो सारे अब चूंकि यहाँ से बम्बई में कोई बैठा है, बेंगलोर बैठा है या कोई उड़ीसा में बैठा है, तो वो तो आदमी जो सुनेगा वही जानेगा ना। जितना डिस्टेंस बढ़ती जाएगी उतनी चीज़ें को का दूसरे रूप में बदलती चली जाती है। तो सबने कहा कि भाई बड़ा गलत हुआ, ये हुआ वो हुआ। लेकिन अब अगर कोई आदमी के पास सारे संसाधन है और इसके बाद भी वो क्या नाम कब्जे की नीयत से वहाँ पे जा कर के कुछ आसियाना बना ले या डाल दे, वो भी वो ज़मीन उसके घर की ही एक लड़की है जो बेचारी परित्यक्ता है, जिसके ससुराल वालों ने उसको छोड़ दिया है, जिसका दुनिया में कोई भी नहीं है, उसको को जगह वो पट्टा होती है और डीएम उसको खाली कराने का प्रयास करती है और उसमें ये घटना घट जाती है, तो सारे लोग एकदम से उस उसका क्या उस लड़की को ढूंढ करके जिसके खिलाफ एफआईआर भी हो गई है, जिसकी अपनी ज़मीन थी उसके खिलाफ एफआईआर जो ताला बंद करके भागी हुई है, क्या विरोधी पार्टी के जो लोग हैं या जो शासन के लोग हैं, क्या इनको उस महिला को सामने ढूंढ के ला, नहीं लाना चाहिए कि उसका भी तो वर्जन लेना चाहिए, उसका भी व्यू लेना चाहिए।
अच्छा, आग किसने लगाई?
एक तरफा जो है, एक तरफा आप क्या नाम चीज़ों को ले करके और पूरे देश का माहौल ख़राब कर दो, पूरे समाज में वो कर दो, तो गलत है ना। आपने देखा पूरा वीडियो में जो आग लगाने की बात है, ये ये माँ बेटी दोनों वहाँ पे मौके पे मौजूद नहीं थी, ये गांव में थी। जब इनको पता लगा कि इनका फिर से गिराने आ गए हैं दूसरी बार, तो ये भाग करके आई और उन्होंने कहा कि अगर तुम नहीं मानोगे तो मैं आग लगा के जान दे दूंगी। ये ये, ये आज देखिए, जब वो दरवाज़ा बंद कर ले रही, आप देखो ना, जब दरवाज़ा अंदर से बंद कर ले रही और अंदर माँ बेटी है और अंदर माचिस भी है और छप्पर भी है, तो फिर आग कौन लगाएगा?
आग किसने लगाई मतलब?
क्या ये सब जितने भी वहाँ पुलिस वाले गए थे सब माचिस और लेके घूम रहे थे क्या? तो उसने जो है आग अंदर जा करके उसने बंद करके उसने कहा कि मैं आग लगा के जान दे दूंगी, और उसने छप्पर में आग लगा दी। आग लगाने के बाद जब धुआं वहाँ पे उठने लगा तो जितने लोग थे सारे के सारे के हाथ पैर फूल गए और सब उसको बचाने में लग गए, उसको मारने में नहीं लगे। जो अब देखिए यहीं से दिक्कत हो रही है, जो वर्जन आ रहा है बस यहाँ से बदल जा रहा है कि ये लोग आग लगा के उसको मार दिए ना, सारे लोग बजाय उसको उसको जो है ये सब तो गिराना गिराना सब भूल गए, सबने उसको बचाने के नियत से लोग सब सक्रिय हो गए, दौड़ धूप करने लगे। लोगों ने दरवाज़ा पहले खटखटाया, दरवाज़ा खोलो, दरवाज़ा खोलो, दरवाज़ा खोलो। जब दरवाज़ा नहीं खुला तो दरवाज़ा तोड़ दिया, तोड़ करके अंदर ऐसो रूरा अंदर गया और दोनों माँ बहन को पकड़ के बाहर खींचने लगा। लेकिन वो बजाय उनको उसको उसको ये वो दरोगा को ही खींचने लगी, लेकिन आग तो धीरे धीरे अपना काम कर रही थी। तब जब दरोगा खुद जलने लगा, वो जला हुआ भी है, तब वो फिर अपने को छुड़ा करके बाहर भाग आया। इस बीच में लोगों को समझ नहीं आ रहा तो मैं क्या करूं, क्योंकि हैंड पंप जो सबमर्सिबल पंप लगा था उसको इन्होंने पहले ही तोड़ दिया था। अगर वो पंप होता तो उसको चालू करके पानी से आग को बुझाया जा सकता था।
अच्छा, आप आपकी छवि की बात बात जो हो रही है, आपकी छवि को धूमिल क्यों किया जा रहा है?
अब देखिए, कुछ लोगों ने कहा कि हमारी पत्नी, मैं सच बताऊं कि मेरी पत्नी जो है डेड ऑनेस्ट है और ईश्वर को मानने वाली है। शादी के पहले से वो माँ दुर्गा के दोनों नवरात्र को वो व्रत, निर्जला व्रत करती है और माँ दुर्गा की अनन्य भक्त है और उसने अपना सर्टिफिकेट ला करके माँ दुर्गा के शरण में रख दिया था और कहा था कि मैं जो है एक भी पैसा राजनीति का अपने ऊपर नहीं खर्चा करूँगी, अपने इस्तेमाल में नहीं रहेंगे, जो जो मेरी मेहनत की कमाई उससे हम ज़िंदगी काटेंगे। इसलिए आज भी हम लोग फ्लैट में रह रहे हैं, हमारे पास कोई मकान नहीं है, ये भी फ्लैट कंपनी का है। तो इसके बाद
छवि की बात आती है, आपने आरोप लगाया कि
हाँ मैं उसी पे उसी पे आ रहा हूँ। इसके बाद एक बार जब मैं बसपा में था तो मायावती जी ने को किसी ने शिकायत की तो उन्होंने हम लोगों को बुलाया, प्रतिभा भी गई और मैं भी गया। तो बहन जी ने बड़े गुस्से में कहा कि तुझे मैंने सांसद बनाया और इसको विधायक बनाया, तूने पैसे नहीं कमाए, तो जब देखो तब पैसा देने में आनाकानी करते हो। तो इसने कहा कि बहन जी, ये रोने लगी, इसने कहा बहन जी सच है कि मैंने पैसे नहीं कमाए, जो कुछ भी आपको दिया है मैंने अपने बच्चों का पेट काटा, मैंने अपना बिजनेस व्यापार ख़राब किया, मैंने अपनी ज़मीनें बेची, लेकिन आपको मैंने पैसे दिए। तो और मैं आप न मानो तो मेरी जांच करा लो, मैंने अपने आप को बदनाम नहीं होने दिया ना आपको बदनाम किया। तो इस तरह की जो जिसका काम करने का तरीका हो और जिसका पति जिंदा हो, उसके सामने एक ऐसा आदमी जो शराबी कबाबी बताता है अपने आप को, मीट मछली खाता है, शराब पीता, सारे गलत काम करता है, वो मेरे ही सामने खड़े होकर के ए, मेरी पत्नी को उल्टा सीधा बोले और फिर उस पर फेसबुक में डाले कि ये कलंकित महिला है। तो भाई ऐसा कौन सा काम कर दिया? कलंक की परिभाषा क्या है? कलंकित तो किसी को आप इस तरह नहीं बोल सकते हो, कलंक तो एक बहुत गंदा शब्द है। तो हमारे सामने वो कहे कि जो है कलंकित महिला है, तो ये तो जो है बर्दाश्त के बाहर है ना।
पार्टी के लोग भी लगे हुए हैं आपके पीछे।
मैं बता तो रहा हूँ, तो वही लोग जो पार्टी के लोग हैं, वही लोग किसी तरीके से इसको ज़्यादा हाईलाइट करें, फिर मेरी बदनामी हो, पार्टी में गलत मैसेज जाए, पार्टी इन पे कार्रवाई करे। तो इस तरह की जो
2024 की सियासत है कुल मिलाकर।
ये सब 2024 में टिकट हम न कहीं मांग लें और कोई वो ना हो जाए, तो ये सब सारी बातें, जबकि मेरी क्या नाम लोगों के बीच में लोकप्रियता है।
ठीक, तो प्रतिभा शुक्ला जो राज्य मंत्री हैं उत्तर प्रदेश सरकार में, उनके पति हैं Anil Shukla Warsi, पूर्व सांसद पूर्व विधायक, साफ तौर पे कह रहे हैं कि कानपुर देहात के मड़ौली गांव में जो घटना हुई है उसके बाद से पार्टी का ही एक तबका कुछ लोगों के साथ मिलकर उनकी छवि को धूमिल कर रहा है और सोशल मीडिया पर ज़बरदस्त तरीके से एक मुहिम चलाई जा रही है उनके खिलाफ। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।